Hello friends, welcome in electrical Mantra. मैं हूं आपका दोस्त गोविंद शर्मा। बात करेंगे आज हम टाइमर के बारे में कि what is timer, timer क्या है, कहां पर यूज किया जाता है, इसके बारे में थोड़ी सी डिटेल्ड वीडियो तथा ये जो टाइमर आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये वाला, इसके टर्मिनल्स को हम स्टडी करेंगे और कैसे कैसे इसके हम wiring कर सकते हैं इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। तो बने रहे मेरे साथ, मैं हूं आपका दोस्त गोविंद शर्मा। देखो, बात करेंगे टाइमर की, तो सबसे पहले आपको इंटरव्यू में पूछा जा सकता है कि what do you mean by timer, timer से आपका क्या मतलब है ये आपसे पूछा जाता है। देखो टाइमर क्या है, एक प्रकार का स्विच ही होता है जो टाइम बेस्ड होता है। यह एक प्रकार का स्विच है जो टाइम बेस्ड होता है, अपने कॉन्टैक्ट्स को एनसी से एनओ तथा एनओ से एनसी करता है। मान लेते हैं हमें, हमारे पास कोई सेंसर है, हमारे पास क्या है, कोई सेंसर है और उस सेंसर पर जैसे ही उस, उस सेंसर की कोई आउटपुट आएगी, मान लेते हैं उस सेंसर की कोई आउटपुट आए और जब उस सेंसर की कोई आउटपुट आए उससे 10 सेकंड के बाद हमारा क्या हो, लोड ऑपरेट हो, कुछ ऐसा हम, हमें कुछ करना है। मान लेते हैं हमें कोई डिले देना है कहीं पर भी, तो हम कि, किस चीज़ का यूज करते हैं, हम टाइमर का यूज करते हैं। जैसे कि आपने स्टार डेल्टा स्टार्टर में देखा होगा, पहले मोटर स्टार में चलती है और उसके 10 या 15 सेकंड के बाद हम उसको डेल्टा में कर देते हैं, तो वहां पर भी जो टाइमर यूज हुआ वो टाइमर ही कॉन्टैक्ट्स के मुकाबले हम क्या कर पाते हैं, उसको डिले दे पाते हैं। तो क्या हुआ, हमारे सेंसर की आउटपुट आई और आउटपुट के 10 सेकंड के बाद हमें क्या चाहिए, 10 सेकंड के बाद हमें आउटपुट अपनी जो लोड है वो हाई चाहिए, तो हम वहां पर टाइमर का यूज करते हैं, इसको हम 10 सेकंड पर लगा के छोड़ देते हैं तथा जो सेंसर की आउटपुट है उसको हम इस, इस टाइमर को ऑपरेट कराने के लिए यूज कर लेते हैं। देखते हैं कैसे कैसे हम इसको कर पाएंगे। देखो अगर आपको यहां पर दिख रहा हो, ये एक टाइमर है, ये टाइमर है और इस टाइमर में क्या है, इस टाइमर में एक ए पॉइंट है, ए वन और ए टू, ए वन और ए टू यहां पर इसकी कॉइल के पॉइंट है, जो सप्लाई के पॉइंट है, जो एसी पर काम करते हैं। डीसी वाले भी टाइमर आते हैं, एसी वाले भी टाइमर आते हैं। तो ए वन और ए टू, ए टू यहाँ पर क्या है, इसकी कॉइल के सप्लाई यहाँ पर दी गई है। तो इसमें क्या होगा, इसमें कुछ तो कॉमन पॉइंट होंगे। देखो यहाँ पर अगर आप देखें, यहाँ पर अगर आप देखें जो 15 और 25 नंबर है, 15 और 25 नंबर देखें आप, 15 और 25 नंबर क्या है, अपने कॉमन है। 15 और 25 नंबर अपने कॉमन है। जो देखो एनसी और एनओ जहां भी कांटेक्ट होंगे, रिले होगी, वहां पर एक कॉमन मिलेगा आपको, एक पॉइंट एनसी मिलेगा और एक, एक पॉइंट आपको क्या मिलेगा, एक पॉइंट एनओ मिलेगा। अब देखो यहां पर, यहां पर अगर आप देख रहे हो जो 16 पॉइंट है वो क्या है, सोलह नंबर पॉइंट क्या है, एनसी है, किसका, पंद्रह नंबर पॉइंट का, और अठारह नंबर जो है वो एनओ है, ये वाला एनसी है, ये वाला एनओ है, ठीक है। वैसे ही क्या है, छब्बीस नंबर पॉइंट क्या है हमारा, छब्बीस नंबर पॉइंट हमारा क्या है, एनसी है, और अट्ठाईस नंबर पॉइंट हमारा क्या है, पच्चीस नंबर का क्या है, एनओ है, ये एनसी है, ये एनओ है, ठीक है। ये देखें, ये हमने कर लिया, ये आपको टर्मिनल पता ए, ए, ए वन, ए टू, पंद्रह नंबर और पच्चीस नंबर क्या है, कॉमन है, और छब्बीस नंबर, छब्बीस नंबर एनसी है पच्चीस नंबर का, और सोलह नंबर क्या है, सोलह नंबर एनसी है पंद्रह नंबर कॉमन का, और अट्ठाईस नंबर क्या है, एनओ है पच्चीस नंबर का, और अठारह नंबर क्या है, एनओ है पंद्रह नंबर के वाले कॉमन का। यहाँ पर ये बात हो गई। अब करेंगे क्या हम, अब करेंगे क्या, मान लेते हैं इसमें सेंसर में सप्लाई आई, सेंसर से सप्लाई आई, हमारा टाइमर ऑन हो गया, और टाइमर ऑन हो, होने के बाद मान लेते हैं हमने यहाँ पर 10 सेकंड क्या दिया है, हमने यहाँ पर ऑन टाइम डिले दिया। देखो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं टाइमर के, मान लेते हैं मैंने 10 सेकंड क्या किया, 10 सेकंड मैंने यहाँ पर इसको डिले पे रखा है, ठीक है। तो जो हमारा लोड ऑपरेट होगा वो टाइमर के ऑन होने के 10 सेकंड के बाद ऑन होगा। मान लेते हैं किसी भी सेंसर से हमने सप्लाई ली, आउटपुट उसकी सेंसर की आई, वो उससे हमने ए वन पे सप्लाई दे दी, यहाँ पर सेंसर से आई, हमने ए वन पर सप्लाई दे दी सेंसर से, और यहाँ से हमने कॉमन जो भी न्यूट्रल या जीरो पॉइंट जो भी हमने यहाँ पर लिया सेंसर से, मान लेते हैं यहाँ पर 24 वोल्ट आ रही है, ठीक है, तो जीरो वोल्ट हमने अपने यहाँ पर दे दी, हमारा सर्किट कॉइल का सर्किट पूरा हो गया। अगर ये डीसी है तो डीसी है, अगर ये एसी है तो यहाँ पर फेज आएगा, अगर इसकी कॉइल यहाँ पर क्या आएगा, न्यूट्रल आएगा, आप समझ रहे हैं, यहाँ पर न्यूट्रल आएगा और यहाँ पर फेज आएगा, ठीक है। अब ये सर्किट ऑन हो गया, ये जैसे ही सप्लाई आएगी सेंसर से तो ये वाला ऑपरेट हो जा हो जाएगा, ये टाइमर ऑपरेट होगा, और जैसे ही ये टाइमर ऑपरेट होगा 10 सेकंड के बाद इसका जो ये एनओ 16 नंबर का एनसी था ये एनओ हो जाएगा, और 18 नंबर का एन, एनओ था ये क्या हो जाएगा, एनसी। ऐसे ही यहाँ पर एनओ, यहाँ पर क्या हो जाएगा, एनसी। अब हम कर क्या सकते हैं, इसके 18 पॉइंट से या फिर 28 पॉइंट एनसी से क्या कर सकते हैं, कोई भी लोड ऑपरेट करवा सकते हैं, यानी कि 10 सेकंड के बाद इसके एनओ एनसी कॉन्टैक्ट बदल जाएंगे और उन एनओ एनसी कॉन्टैक्ट को यूज करके या तो हम किसी चीज़ को बंद करवा सकते हैं या किसी चीज़ को स्टार्ट करवा सकते हैं। मान लेते हैं आगे कॉन्टैक्टर यहाँ पर एनओ से, एनओ पॉइंट से जुड़ा था एक कॉन्टैक्टर की कॉइल, तो सप्लाई कहाँ पर जाएगी, सप्लाई ए वन पे जाएगी कॉन्टैक्टर के, और न्यूट्रल हमने यहाँ पर दे, दे रखा है, और कॉन्टैक्टर से हमारी क्या जुड़ी है, कॉन्टैक्टर से मान लेते हैं हमारी एक मोटर जुड़ी है, तो मोटर ऑपरेट होगी। देखो इसके कॉमन पर हमने फेज दे दिया और अब ये ऑपरेट हुआ, जैसे ही जैसे ही यहाँ पर सॉरी 18 नंबर से लेते हैं हम, 18 नंबर एनओ से लिया, एनओ टाइमर के ऑन होते ही 10 सेकंड के बाद एनसी हुआ और ये जो 15 नंबर कॉमन पर हमने फेज दिया था वो इस एनसी कॉन्टैक्ट 18 नंबर से होते होते, होते कहाँ पर आ गया, कॉन्टैक्टर की कॉइल पे आ गया और कॉन्टैक्टर की कॉइल एनर्जाइज्ड हुई और हमारी जो यहाँ से सप्लाई आ रही थी कॉन्टैक्टर से वो हमारी मोटर पर चली गई। हमारा जो लोड है वो 10 सेकंड के बाद ऑन हो गया। I hope ये वीडियो आपको समझ में आई होगी। धन्यवाद।